Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ soyabean की बहुत ही मज़ेदार और चटपटा सब्ज़ी। एक बार आप इस सब्ज़ी को बनाकर खा ली तो मछली खाना भूल जाओगे, इतना टेस्टी ये बनकर तैयार होती है। रेसिपी शुरू करने से पहले आप सबसे एक प्यार भरा रिक्वेस्ट है कि आज का ये रेसिपी आप सबको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कटोरी के करीब soyabean ले लिया है। उसके बाद एक बर्तन में पानी को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब सभी soyabean को इस पानी में डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अपने हिसाब से आप soyabean ले सकते हैं। पानी में डालकर इसको हम अच्छे से बॉईल कर लेंगे सॉफ्ट होने तक। soyabean में उबाल आ गया है। अब इसको हम एक बार इसी तरीके से चला देंगे, फिर से एक बार उबाल लेंगे। तो यहाँ पर soyabean अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसको हम एक स्टेनर में छान लेंगे। सभी soyabean को हम एक स्टेनर में छान लेंगे। उसके बाद इसके ऊपर से ठंडी पानी डाल देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। ऊपर से ठंडा पानी डालकर इसको अच्छे से पानी निकाल देंगे soyabean से। इसी तरीके से पानी निकाल देंगे और उसके बाद साइड में रख देंगे ठंडी होने के लिए। यहाँ पर देखिए soyabean अच्छे से ठंडी हो गई है। अब इसको हम इसी तरीके से हाथों से निचोड़ के सभी पानी को निकाल देंगे। तो यहाँ पर हाथों से जितना हो सके उतना दबाकर पानी निकालेंगे। हाथों में थोड़ा थोड़ा इसी तरीके से soyabean लेंगे, हाथों से दबाकर सभी पानी को निकाल देंगे। तो यहाँ पर देखिए सभी soyabean से हमने पानी को निकाल दिया है। soyabean को हमने अच्छे से ड्राई कर लिया है। अब चलते हैं इसे पीसने के लिए। उसके लिए हमने यहाँ पर एक मिक्सी जार ले लिया है। सभी soyabean को हम मिक्सी जार में डाल देंगे। उसके बाद इसमें हरी मिर्च डाल देंगे और कुछ लहसुन की कलियाँ को काट कर डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को डालकर इसको हम बारीक से पीस लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने पीस कर तैयार कर लिया है। इसमें पानी थोड़ा सा भी नहीं डालनी है, इसको ऐसे ही सूखा ही पीसनी है। ये थोड़ा थोड़ा गीला है, हाथ से जितना हो सके उतना पानी हमने निकाल लिया था और थोड़ा थोड़ा पानी इसमें बच गया था, तो इसीलिए थोड़ा थोड़ा गीला है, कोई बात नहीं है। अब इन सभी को हम एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। उसके बाद इसमें कुछ मसाला ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पर आधा चम्मच से थोड़ा कम लाल मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच से थोड़ा कम जीरा और धनिया का पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा कम हल्दी का पाउडर और दो से ढाई चम्मच के करीब बेसन डाल देंगे बाइंडिंग के लिए और आधा चम्मच के करीब नमक और दो चम्मच के करीब इसमें तेल डाल देंगे, सरसों का तेल। तो यहाँ पर आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। अब इन सभी को हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आटा की डो की तरह इसे हम डो बना लेंगे। इसे हम ज़्यादा टाइट डो नहीं लगाएंगे, थोड़ा सॉफ्ट ही लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने दो से ढाई चम्मच के करीब ही बेसन डाली हो। तो इसमें ज़रूरत के हिसाब से ही बेसन डालिएगा, ज़्यादा बेसन नहीं डालिएगा, नहीं तो ये अच्छा नहीं बनेगा। अब हम इसे ढककर 10 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। उसके बाद यहाँ पर लेंगे एक मिक्सी जार, उसमें डाल देंगे चार से पाँच सूखी मिर्च, कुछ लहसुन की कलियाँ को काट कर डाल देंगे और दो से ढाई चम्मच के करीब पीला वाला सरसों डाल देंगे और आधा चम्मच के करीब इसमें जीरा डाल देंगे और कुछ काली मिर्च के दाने। पानी डालकर इसको फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मसाला पीसकर तैयार हो गया है। इसे अब हम साइड में रख देंगे। अब लेंगे soyabean का डो।
इसको रखे हुए 10 से 15 मिनट के करीब हो गए हैं। अब हम इसको एक बार फिर से इसी तरीके से हाथों से मिला लेंगे ताकि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। और थोड़ा सा डो इसी तरीके से हाथों में लेंगे और इसी तरीके से इसको गोल शेप दे देंगे। उसके बाद फ्लैट कर देंगे। हाथों से इसी तरीके से दबाते हुए मछली की पीस की शेप में इसे बना लेंगे। इसी तरीके से उंगली से होल कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर ये लग रहा है पूरे मछली की पीस की तरह। तो इसी तरीके से हम बना लेंगे। तो फ्रेंड्स इसे थोड़ा मोटा ही बनानी है, पतला नहीं बनानी है, नहीं तो ये टूटने लगेंगे पानी में। तो यहाँ पर देखिए सेम तरीके से हमने सभी बना लिया है, सभी बनाकर तैयार कर लिया है। अब चलते हैं इसे उबालने के प्रोसेस में। उसके लिए हमने पहले इसे पानी गर्म कर लिया है। अब हम सभी पीस को इसमें डाल देंगे। तो ये बहुत ही सॉफ्ट है, इसको थोड़ा सावधानी से ही इसमें डालेंगे, नहीं तो ये टूटने लगेंगे। और इसी तरीके से इसी तरीके से थोड़ा सा इधर उधर हिला डुला देंगे ताकि एक दूसरे से ये चिपके ना। और गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई कर देंगे और इसको ढककर चार से पाँच मिनट के लिए उबाल लेंगे। चार से पाँच मिनट उबालने के बाद गैस का फ्लेम को हम अब ऑफ़ कर देंगे। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, इसको चार से पाँच मिनट के लिए ही उबालनी है, इससे ज़्यादा नहीं उबालनी है। तो यहाँ पर देखिए ये बहुत ही अच्छे से उबल गया है। अब इन सभी को हम अब निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो फ्रेंड्स ये बहुत सॉफ्ट है अभी, इसे हम ध्यान से निकालेंगे, नहीं तो ये टूटने लगेंगे। तो फ्रेंड्स हमने सभी को यहाँ पर निकाल लिया है एक स्टेनर प्लेट में। अब इसको हम ठंडी होने के लिए साइड में रख देंगे। तो यहाँ पर देखिए ठंडी हो गया है, इसे हम एक प्लेट में निकाल लिया है और ये थोड़ा थोड़ा टाइट भी हो गया है। अभी भी ये सॉफ्ट है लेकिन पहले से थोड़ा टाइट हो गया है और ये अच्छे से ठंडी भी हो गई है। तो चलिए इसे अब फ्राई कर लेते हैं। उसके लिए हमने यहाँ पर कढ़ाई में तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम इसमें सभी पीस को डाल देंगे। एक बार में जितना पीस जाएगा उतना हम इसमें डाल देंगे और इसको हम मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। तो इसे फ्राई करने के लिए तेल को अच्छे से गर्म होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये चिपकने लगते हैं। इसी तरीके से अलटते पलटते हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसे फ्राई करते समय गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, तभी ये अंदर तक अच्छे से फ्राई होगा। ये अंदर तक फ्राई होगा तभी ये खाने में अच्छे लगेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये फ्राई हो गया है अच्छे से, इसको हम एक स्टेनर प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी का जो बचा है वो भी हम सेम तरीके से तल लेंगे। तो फ्रेंड्स मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। प्लीज़ आप सबकी सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। तो हमने यहाँ पर सभी पीसेस को फ्राई करके तैयार कर लिया है। तो ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है और इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। अब यहाँ पर जो कढ़ाई में तेल बचा था उसी में हम मसाला डाल देंगे, जो मसाला हमने पीस कर रखी थी, और साथ में आधा चम्मच के करीब हल्दी का पाउडर भी डाल देंगे और पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में इसी तरीके से कंटिन्यूसली चलाते हुए भून लेंगे।
पाँच मिनट भुन जाने के बाद अब हम इसमें आधा चम्मच के करीब काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। ये तीखा नहीं होता है, सब्जी में कलर बहुत अच्छा आता है इससे। एक से दो मिनट भुनने के बाद इसमें कटी हुई टमाटर डाल देंगे। तो हमने यहाँ पर दो टमाटर को काट कर ले रही हूँ। आप चाहे तो टमाटर प्यूरी भी डाल सकते हैं यहाँ पर। टमाटर डालकर तीन से चार मिनट भुनने के बाद मसाला अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड कर देंगे। तो पहले थोड़ा सा पानी डालेंगे, इसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। उसके बाद बाकी का पानी डालेंगे। तो हमने यहाँ पर ग्रेवी के लिए दो कप के करीब पानी डाल रहे हो। आप अपने हिसाब से यहाँ पर ग्रेवी के लिए पानी डाल सकते हो। पानी डालकर इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद स्वाद के हिसाब से इसमें नमक डाल देंगे। तो नमक यहाँ पर हम एक चम्मच के करीब डाल रही हूँ। नमक डालकर एक बार मिला लेंगे और इसको ढककर पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम में बॉईल होने देंगे। पाँच मिनट बाद ढक्कन हटाकर एक बार चेक कर लेंगे। तो ग्रेवी यहाँ पर अच्छे से उबल गया है। हमने यहाँ पर गैस का फ्लेम को लो कर दिया है। अब हम सभी पीसेस को इसमें डाल देंगे और दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में इसको हम पका लेंगे। इसको अब हम ढकेंगे नहीं, बिना ढके दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। दो से तीन मिनट पकाने के बाद गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें लगा लेंगे तड़का। उसके लिए हमने यहाँ पर कलछी में तेल को गर्म कर लिया है। उसमें आधा चम्मच के करीब जीरा डाल देंगे। जीरा को थोड़ी देर भुनने के बाद सब्जी में लगा लेंगे तड़का। सब्जी में इस तरीके से तड़का लगाने से सब्जी का टेस्ट दुगनी बढ़ जाती है, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो आप सब इस तरीके की सब्जी में ज़रूर तड़का लगाकर खाइएगा, बहुत टेस्टी लगती है खाने में। ठंडी करने के बाद इसे हम सर्व कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप सब्जी का कलर और टेक्सचर देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा आया है और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, आप सभी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो कैसे लगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।